हेलो व्हाट्सअप गाइस, आप लोग कैसे हो? आपका भाई आप ही के चैनल पे आ गया। तो गाइस आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव देने वाली है। गाइस आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा डाउट आ रहे थे, आप लोगों ने मुझसे कमेंट करके पूछा था कि सर आप top three top best right hand batsman बताओ। तो आज मैं आप लोगों के लिए top best right hand batsman बताने वाला हूँ कि आप टॉप थ्री Batsman, आप कोई सा भी एक Batsman चूज़ कर सकते हो और मैं टॉप थ्री में से सबसे बेस्ट Batsman भी बता के जाऊँगा, इतना मैं आपको कह रहा हूँ गाइस। और दूसरी बात मैं आपको ये भी बताऊँगा, आप लोगों को मैंने बताए थे टॉप थ्री बॉलर्स, अगर मेरी दो तीन दिन पहले की वीडियो देखी हो उसमें मैंने आपको कहा था कि इतने सारे बॉलर्स में से आप कोई सा भी बॉलर लेके जा सकते हो, लेकिन मेरी जो सिलेक्शन थी, अगर आप मेरी वीडियोस रेगुलर पर्पस पे देखते हो, मैंने उसमें आपको टॉप थ्री सिलेक्शन करके दी थी। जेम्स, भास्कर, राजेश को आप ले जाओ। अगर राजेश आप लोगों के पास नहीं है तो आप नवीन को लेके जा सकते हो, नहीं तो आप भैया सुखदीप भैया को लेके जा सकते हो। सुखदीप आपको मिलता है एपिक में, तो आप इस सुखदीप को भी लेके जा सकते हो क्योंकि सुखदीप का ऑफ स्पिन अच्छा रहता है। लेकिन फर्स्ट प्रायोरिटी मैं हमेशा राजेश को दे, देता हूँ क्योंकि यहाँ पे राजेश के बलबूते मैंने काफ़ी tournament जीते, क्योंकि राजेश का जो हैंडल है ना वो राउंड द विकेट का भी अच्छा, ओवर द विकेट का भी अच्छा, तो दोनों का अच्छे तरीके से संभाल लेता है। भास्कर का भी, मैं भास्कर को फर्स्ट प्रायोरिटी क्यों देता हूँ गाइस, क्योंकि यहाँ पे मेरी भास्कर की जो फर्स्ट प्रायोरिटी रहती है गाइस, इसलिए मैं देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि भास्कर का जो पेस है ना वो काफ़ी अच्छा है एज़ कंपेयर टू ब्राड। तो यहाँ पर अब बॉलर्स मैं आपको सब बता चुका था, लेकिन यहाँ पे मेन जो बात है जो हम डिस्कस करने वाले हैं राइट हैंड Batsman की डिस्कस करने वाले हैं, तो हम यहाँ पे सीधा Batsman के सेक्शन पे जाएंगे गाइस। तो आप लोगों को यहाँ पे इतने सारे Batsman दिख रहे होंगे, लेकिन आपको वही डाउट्स आता होगा कि सर हम इतने सारे फेसेस में सबसे बढ़िया एक खजाना कौन सा लेके जाएं। एम के सिंह हो सकता है या उसके लिए सीजे हो सकता है, विकास भैया जो सबके पास होते हैं, पीटर तो होता नहीं। फिर हम चलते हैं थोड़ा ऊपर लेके जाऊँगा तो इसमें आपको रोहन दिखता है, हरदीप दिखता है और आपका आदित्य दिखता है। इतने सारे Batsman से कोई सर आप बेस्ट Batsman बता दो, आप लोगों के इतने भी डाउट हो गए। और एक विरुद्ध भैया जो आपको दिखते हैं। तो गाइस आज इसीलिए मैंने आप लोगों के लिए ये वीडियो बनाई हूँ। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाले, काफ़ी हार्डवर्क लगे गाइस। तो आप लोगों से मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस अपना प्यार, थोड़ा सा प्यार इस चैनल को दे दो और इस वीडियो को एक लाइक कर दो। कम से कम 300 लाइक्स तो होने चाहिए इस वीडियो को। सब जगह ये वीडियो को फैला दो ताकि सब लोगों को कभी भी कोई दिक्कत ना आए गाइस। यहाँ पे मैं बिगनर की बात करने वाला हूँ। यहाँ पे गाइस मैं हर किसी, अगर आप बिगनर लेवल के प्लेयर हो, अगर आप मिडल लेवल के प्लेयर हो या आप प्रो लेवल के प्लेयर हो, मैं सबके बारे में यहाँ पे बात करूँगा गाइस। तो अब यहाँ पे आप लोग अगर चैनल पे न्यू आए हो और पहली बार आए हो तो कुछ मत करो, एक सब्सक्राइब कर दो, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दो गाइस। तो गाइस अब यहाँ पे पहली जो हम बात करते हैं एम के सिंह। यहाँ पे एम के सिंह को तो मैं अभी नहीं लूँगा, फर्स्ट मैं लूँगा विकास भैया। विकास भैया सबके पास होते हैं जो आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा। अब लेकिन विकास को आप कौन से लेवल तक कहाँ से टूर्ना, कहाँ का tournament खिला सकते हो, ये चीज़ इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी बनती है। विकास का लेवल आप लोगों को मेरे पास पंद्रह दिख रहा होगा।
अगर आप अभी अभी ज्वाइन हुए ज्वाइन हुए हो गेम में तो आपके पास विकास आपको 10 पे मिला होगा, फिर एक अपग्रेड वर्जन आता है, फिर आप उसको 15 तक लेके जाते हो। लेकिन मेरे मैंने इसको अपग्रेड किया ही नहीं। पूछोगे क्यों? क्योंकि मेरे पास सीजे Batsman है, जब एपिक Batsman पड़ा हुआ है और एक विरोध है, सॉरी विरोध कह रहा हूँ, क्या नाम है आपका, एम के सिंह। जब इतने सारे Batsman पड़े हुए तो तो ऑब्वियसली बात विकास को क्यों अपग्रेड करके अपने कॉइन वेस्ट करने। लेकिन जिन लोगों को बढ़िया Batsman नहीं मिल रहे उसकी भी मैंने वीडियो डाल रखी है कि आप बेस्ट Batsman कैसे ले सकते हो, लेकिन यहाँ पे अभी हम चूज़ कर रहे हैं तो उसकी हम बात करेंगे। तो विकास अगर आप अगर पंद्रह के पे पड़े है, आप अगर बिगनर हो तो आप इसको कौन से tournament खिला सकते हो, एक मुंबई वाला और एक कराची वाले में ही लेके जाना, क्योंकि अगर आप आगे बढ़ोगे तो आप लोगों की कॉइन वेस्टेज होगी। क्योंकि आपसे अगर आप दुबई में एंट्री लेते हो तो यहाँ पे अगर बाय डिफ़ॉल्ट आपका लक अच्छा हुआ तो आपको अच्छे बंदे भी मिल सकते हैं, लेकिन मैं कंफर्म नहीं कहता। कुछ मिडल लेवल के आते हैं, कुछ प्रो लेवल के भी बाई चांस आ जाते हैं। प्रो लेवल के सिर्फ इसलिए आते हैं जब वो कॉइन प्रॉपर वेस्ट कर देते हैं अपने लंदन और मेलबर्न जैसे tournament में, क्योंकि उन्होंने थोड़ा समझा नहीं होता, इसलिए उनके कॉइन वेस्ट होते हैं। और आ, मेरी वीडियोस के देखने के बाद आप लोगों के मैं कमेंट्स पढ़ता हूँ तो thank you so much, इतने ब्यूटीफुल कमेंट्स करते हो आप लोग। तो अगर इनकेस मैं सब लोगों से माफ़ी मांगना चाहूँ, इनकेस अगर मैंने बाई चांस किसी बंदे का भी एक भी रिप्लाई ना किया हो, लेकिन मेरी प्रायोरिटी रहती है जिसका भी कॉमेंट आए फर्स्ट प्रायोरिटी पे सबके कमेंट्स का रिप्लाई करूँ। ये जो डिमांडेड वीडियो बनाई गई है, क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी राइट हैंड Batsman लाओ, तो ये मैंने आप लोगों के लिए बनाई है। तो गाइस यहाँ पे इसलिए तो एक लाइक तो बनता है गाइस। अगर ये वीडियो यहाँ पे अगर थोड़ी सी अगर लंबा जल्दी जल्दी समझाऊंगा, लेकिन जल्दी समझाने का नतीजा ये होगा आप लोगों को समझ नहीं आएगा, आप लोग हमेशा आपका विनिंग रेट डिक्रीज होगा, आप मैच हारते रहोगे। मैं ये नहीं चाहता, एक वीडियो देख लो फिर आप लाइफ टाइम आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आने वाली, इसलिए मैं आपको खोल के समझाने वाला हूँ। अगर यहाँ पे अब हम बात कर लेते हैं विकास की एक्यूरेसी की बात करूँ और इसकी बैटिंग रेंज, प्रिडिक्शन रेंज। विकास तब काम आने वाला जब इसका लेवल 25 आता है या 30 आता है या 35 आता है। भैया दोबारा मैं आपको समझा देता हूँ, स्क्रीन पे देखना। अगर विकास तब काम आएगा जब इसका लेवल 25, 30 या 35 रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आप इसको इस अगर आप 30 और 35 पर आ जाते हो तो विकास को आप मेलबर्न मत खिलाना, लंदन तक खिला सकते हो, ठीक है। सॉरी मेलबर्न खिलाना ना, लंदन लास्ट होता है, लेकिन उसमें अगर आप लोगों के पास कॉइन ज़्यादा होने चाहिए, इतना मैं कहता हूँ। क्योंकि यहाँ पर अगर अब मैं एम के अब मैं इतना तो बता दिया, मैंने बिगनर की भी बात कर दी, मिडल की भी बात कर दी, और प्रो लेवल अगर आप प्रो बंदे हो तो आपका थर्टी फाइव लेवल बहुत बढ़िया लेवल होता है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे अगर आप मिडल ऑर्डर के हो, ठीक है, अभी आप अगर अभी आपको कुछ टाइम हुआ है गेम को ज्वाइन हुए हुए, बिगनर आपका लेवल कंप्लीट हो चुका है, आप बीच में आ चुके हो, तो उसको मैं मिडिल लेवल में कंसीडर करूँगा। तो आपके लिए विकास अगर आप प्रायोरिटी रखते हो अपने बेस पे तो आप कम से कम 25 में समझना आपको सक्सेस रेट मिलेगा आपको। लेकिन प्रो वालों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है थर्टी थर्टी फाइव। तो अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं स्क्रीन आगे चलते गाइस, बिना टाइम वेस्ट करे हुए। अब चलते हैं यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट जो एपिक बैट्समैन। यहाँ पे पहले मैं सीजे भैया के बारे में बात करूँगा, जिन्हें सीजे मिल जाता है, जिन्हें सीजे नहीं मिलता उसकी भी टेंशन मतलब वीडियो पहले ही आ चुके हैं, जाके आप देख लेना, नहीं तो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल दूंगा, वहाँ से भी गो थ्रू कर सकते हो। गाइस सीजे बैट्समैन को हम भैया कैसे लें, सबसे इंपॉर्टेंट टास्क सीजे। सीजे एक फर्स्ट प्रायोरिटी पे क्यों ले और क्या ये काम करके देगा, क्या काम करके नहीं देगा, ठीक है। विकास की एक बात सुन लो, एक वीकनेस है विकास की, अगर विकास 35 पे लेवल पे है या 30 के लेवल पे है तब वो अच्छा खेल सकता है। Leg spin, leg spin it means James की बॉल कह रहा हूँ मैं गाइस, तो ये थोड़ा ध्यान में रखना। 35 है ना तो वो खेल देगा, क्योंकि 35 पे उसका लेवल बहुत अच्छा हो जाता है, लेग स्पिनर में प्लस स्पिनर में उसका लेवल बढ़ता है। 35, 45, 40 बहुत बढ़िया टारगेट है विकास भैया का खेलने का। अब बात करते हैं सीजे का। सीजे का 20 आप समझो विकास के 25 के बराबर है, ठीक है, विकास के 25 के बराबर है। लेकिन मैं तब भी लोगों को सीजे को सेकंड प्रायोरिटी क्यों रखने को कहता हूँ, एपिक बैट्समैन है, एपिक बैट्समैन है, लेकिन मैं सीजे को सेकंड प्रायोरिटी, प्रायोरिटी देता हूँ, जितना मेरा एक्सपीरियंस है ना सीजे के अंदर। सीजे की एक वीकनेस है, सीजे का ना आप यहाँ पे देखो ये 20 पे बढ़ेगा, और skill versus off spinner. Mostly लोग ऑफ स्पिनर को लाते हैं, लेकिन मोस्टली लोग भैया जेम्स भैया को लाते हैं, तो इसकी ना स्किल ना बहुत कम है, माइनस टेन लिखा हुआ है guys skill versus leg spinner में। तो इसकी एक वीकनेस है गाइस सबसे, अगर इसका स्किल इसकी फास्ट बॉलर पे खुल जाएगी गाइस, सीजे की फास्ट बॉलर पे खुल जाएगी, जहाँ पे आपको स्क्रीन पे मेरा दिख रहा होगा। इसकी एक वीकनेस है लेग स्पिन, लेकिन मोस्टली भैया लोग जेम्स को लाते हैं, तो जेम्स को तो यार आप समझ समझ रहे हो ना गाइस, अगर जेम्स को लेके आए आपका टारगेट नहीं क्रॉस हो पाएगा तो जेम्स आपको लोगों के लिए दिक्कत देगा। तो सीजे के से सीजे की जो मैं प्रायोरिटी रखता हूँ सेकंड नंबर या थर्ड, थर्ड नंबर पे हम सीजे को डालेंगे, ठीक है, थर्ड नंबर पे मैं सीजे को डालूंगा अभी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप लोगों को मिल चुका है तो आप खेलो, लेकिन इसकी, इसका थोड़ा वीकनेस रहेगी आपके लिए, मैंने बता दी जेम्स जैसे बॉलर का। अगर जेम्स सिंपल आ गया, जिसका जेम्स के जो, जो बंदर अगर आपके सामने बिगनर टकरा गया तो आप उसको तो खेल दोगे, ऑब्वियस बात है। मिडल वाले को भी आप खेल सकते हो, लेकिन जो बंदे थोड़े से हाई फाई वाले आ गए जेम्स जिनके पास थर्टी लेवल का है, तो आप कैसे खेलोगे, नहीं खेल पाओगे। लिख के ले लो, खेल लोगे तो भाई आप चौका मार लोगे, दो तीन रन मार लोगे, लेकिन दूसरा समझदार है वो खेल जाएगा आपसे अच्छा, इतना मैं जानता हूँ, मेरा एक्सपीरियंस कहता है गाइस। तो अब यहाँ पे हमारी बात होगी सीजे भैया की। अब चलते हैं भैया दूसरा मूव करते हैं। हाँ, उससे पहले मैं आपको छोटी सी बात बताना चाहूँगा इन लोगों के बारे में। जैसे ये रोहन हो गए, छोटे छोटे बैट्समैन रोहन, हरदीप। आप कहोगे सर इन्हें छोटे छोटे बैट्समैन क्यों कह रहे हो गाइस, कुछ उनका रीज़न है गाइस। एक बात बताऊँ आपको, ये पाँच पे मिलता है, ऐसे ही आपको ये जो मिलेगा ना रेयर वाले सारे दस पे मिलते हैं और बिगनर वालों को सॉरी पाँच पे मिलते हैं, ठीक है। विकास भी आपको I think पाँच पे मिलेगा, इतने मिलेगा गाइस, तो बस आप देख लेना। लेकिन मैंने आपका विकास का लेवल सेट कर दिया कि लेवल सबसे बढ़िया विकास तब खेलेगा जब उसका लेवल तीस या पच्चीस पर आता है, नहीं तो पैंतीस वाले पे बहुत स्ट्रांग हो जाएगा। तो हमारी ये सब चीज़ें हो गई। तो यहाँ पे आप क्लियर समझना, अगर मैं इन दोनों की बात करूँ, मैं इन दोनों को कोई प्रायोरिटी नहीं रखता, ये एक रोहन जी और एक यहाँ पे आदित्य जी, क्योंकि ये दोनों प्रायोरिटी में नहीं है। अगर आप लोगों के पास ये आते हैं, आप अगर जीत गए तो बाय डिफ़ॉल्ट ही कहूँगा या लक समझ लो आप जीत गए, क्योंकि आप अगर बड़े टूर्नामेंट में ले जाओगे आपको लोग वो कर देंगे बिल्कुल। अगर आप लोगों के पास कोई ना इतनी शर्माता रखता है, लेकिन मैं आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, इन दोनों के हम डिस्कस नहीं करूँगा। लेकिन एक हरदीप बहुत बढ़िया है, हरदीप बढ़िया भी नहीं कह सकते, लेकिन अगर आप लोगों के पास हरदीप है और कोई एपिक बैट्समैन नहीं मिल पा रहा तो तब भी आप लेके जा सकते हो, ठीक है। आप अगर बिगनर लेवल के हो, अगर आपको हरदीप मिल जाता है, आपके पास कोई एपिक ही बैट्समैन नहीं है, कोई रेयर बैट्समैन नहीं है, आपको हरदीप दे दिया इन लोगों ने, तो आप हरदीप को भी अपनी जगह लेके जा सकते हो गाइस। हरदीप की भी एक्यूरेसी सही है, बैट प्रेडिक्शन सही है, लेकिन इसका स्किल वर्सेस ऑफ स्पिन तब खुलेगी जब इसका लेवल ट्वेंटी से प्लस जाएगा। तो ठीक है, अगर आप बिगिनर लेवल हो तो बिगिनर प्लेयर्स ही फेस करने को मिलते हैं, प्रो नहीं आते इतनी जल्दी, लेकिन बड़े टूर्नामेंट में जाओगे आपको प्रो ही मिलेगी। तो गाइज़ अब यहाँ पे होगी हरदीप की बात। अब जो बैट्समैन बचा है मेरे पास, एक विरोध भैया बचे हैं, विरोध को भी हम विरोध को जो मैं आप कहोगे सर एक विरोध का देख लो तो विरोध हो गया, और एक मैं आपको छोटी सी चीज़ एक चीज़ दिखाऊंगा, दोनों में कंपैरिजन दिखाऊंगा, एम के सिंह देखो और आप विरोध भैया देखो। अब यहाँ पे विरोध की बात करते हैं। अब गाइस यहाँ पे विरोध की ना एक वीकनेस रहती है, विरोध ना यहाँ पे आप अगर आपको आपको सर जे, जेम्स भैया, जेम्स भैया तो अगर रहते ही है जेम्स, अगर यहाँ पे जेम्स थर्टी फाइव का आ जाए, लेकिन अगर यहाँ पे एक बात सुन लो, अगर विरोध का लेवल ट्वेंटी थर्टी आ जाता है या ट्वेंटी फाइव आ जाता है गाइस, यहाँ पे मैं दोबारा लिख देता हूँ गाइस, आपको अच्छे तरीके से खोल के समझा रहा हूँ, इसलिए एक एक चीज़ थोड़ा सा टाइम लेगा, लेकिन आज की वीडियो खोल के समझाने वाली बात है। ट्वेंटी फाइव रहता है, अगर यहाँ पे थर्टी रहता तो काम आ जाएगा आपका विरुद्ध, नहीं तो आप लोगों के पास बीस का है तो आप आराम से लेके जा सकते हो। अगर आप लोगों को विरुद्ध मिला है आप इसको जोहान्सबर्ग तक के टूर्नामेंट में भी लेके जा सकते हो, ढाका में अगर रिस्क लेना चाहते हो तो आप लेके जा सकते हो, अगर आपके पास एम के सिंह बैट्समैन नहीं है तो। अगर है भी तो आप एक ट्रायल लो, विरुद्ध का आप ट्रायल करो, लेकिन विरुद्ध की वीकनेस है गाइस, विरुद्ध ना भाई ऑफ स्पिनर में थोड़ा कच्चा रहता है, लिखा हुआ है यहाँ पे स्किल वर्सेस ऑफ स्पिन में थोड़ा सा इसका वीकनेस रहती है, जैसे सुखदीप जैसे बॉलर आपको मिलते हैं तो, तो थोड़ा कच्चा रहता है गाइस। अब गाइस थोड़ा मैं आप लोगों को एक चीज़ बताऊँ गाइस, अब इतना बोलते बोलते आप लोगों के लिए एक भाई सबसे इंपॉर्टेंट एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा गाइस, जो भी मेरी वीडियोस देख रहे हैं, जो लोग मुझसे दिल से प्यार करते हैं, वो लोग मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे जाओ और मुझे जल्दी से जाके फॉलो कर लो गाइस। मैं यहाँ पे इंस्टाग्राम पे बहुत अच्छी, काफ़ी अच्छी क्रिकेट से रिलेटेड वीडियो डालता हूँ, आप लोगों को भी काफ़ी ज़्यादा एंटरटेन होगे। तो दोस्तों आप लोगों को मैं इंस्टाग्राम की फॉलो लिंक जो है अपने कमेंट बॉक्स में डालूंगा। I hope मुझे वन थाउजेंड फॉलो आप करवा के दे दोगे। तो गाइस यहाँ पे सबसे रिक्वेस्ट है, तो इसलिए प्लीज़ आप लोग करवा देना। अगर आप चाहो तो सब कुछ हो सकता है, मैं आपके बलबूते पे यहाँ पर आया हूँ। तो गाइस विरुद्ध भैया हो गए यहाँ पे, तो विरुद्ध यहाँ पे सुखदीप जैसे भी थोड़ा वीक रहेगा भाई, ये सुहास पे थोड़ा सा, सुहास पे खेल सकता है, सुहास पे खेल सकता है, लेकिन सुखदीप पे मैं मानता हूँ थोड़ा वीक रहने वाला है। लेग स्पिनर को भी ये खेल देगा, जैसे जेम्स वाले हो गए ना तो खेल देगा, खेल देगा मतलब ये मत सोचना, श्योर कह रहा हूँ मैं तो यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे मैं थर्ड प्रायोरिटी तब भी मैं यहाँ पे दूंगा। फर्स्ट प्रायोरिटी सर आप किसको देने वाले हो, जब आपने एपिक बैट्समैन को ही थर्ड सॉरी सेकेंड प्रायोरिटी दे दी, ये सेकंड प्रायोरिटी पे गाइस, ठीक है। तो सेकंड प्रायोरिटी पे आ गया विरोध। फर्स्ट प्रायोरिटी जो सबकी जान वो है हमारे एम के सिंह। एम के सिंह यहाँ पे बेस्ट बैट्समैन के रूप में मैं मानता हूँ। क्यों सर आप ऐसा क्यों कह रहे हो, उसका रीज़न मैं आप लोगों को क्लियर करता हूँ। अगर आपको एम के सिंह स्टार्टिंग में बीस पे मिल गया भाई, सपोज करो आपको बीस पे ही मिल गया, बल्ले बल्ले आपकी। कुछ रेयर बैट्समैन एपिक से स्ट्रॉन्ग हो रहे गाइस। अगर यहाँ पे मैं इसको एम के सिंह को पच्चीस लेवल पे उतारता हूँ ना, एक इसकी वीकनेस है, अगर जेम्स इसको ढंग से मिल जाए तो खेल जाएगा। अगर, अगर आपने मेरी वीडियोस देखी, मैं जेम्स को एम के सिंह से लेके बहुत अच्छा खेलता हूँ, लेकिन कई बार मैं भी मार खा लेता हूँ, मैं प्रॉपर ये नहीं कहूँगा। तो यहाँ पर अगर जेम्स इसके सामने तीस लेवल तक भी आता है तो ये बंदा खेल लेगा बड़े आराम से पच्चीस लेवल पे। अगर भाई किसी के पास जेम्स पैंतीस का लेवल है तो मैं उसमें श्योरिटी नहीं लूँगा, ये सिक्स मारे लेकिन फोर निकाल सकता है डिफेंस करके। मैंने आपको बता रखा है फोर कैसे निकलते हैं परफेक्ट शॉट से। तो ये बंदा इतनी मैं कोशिश कर रहा हूँ एम के सिंह अगर लेवल जेम्स के लेवल अगर यहाँ पे थर्टी फाइव आ जाए तो सिक्स की यहाँ पे पॉसिबिलिटी इतनी नहीं रहेगी जितनी यहाँ पे फोर की पॉसिबिलिटी रहेगी, क्योंकि इसका जो बैटिंग रेंज होती है, आप देखो बैटिंग रेंज इसकी पच्चीस है। सपोज करो इसकी जो बैटिंग रेंज है यहाँ पे पच्चीस है, दोबारा मैं आपको दिखाता हूँ गाइस, इसकी जो बैटिंग रेंज है यहाँ पे पच्चीस है, नहीं तो मेरे को बीस मिली थी, लेकिन मैंने अपडेट किया है तो मेरे को पच्चीस का लेवल पे आ चुका है। मैं लेवल थर्ड पे आ गया, जो आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, पहले मैं लेवल टू पे था। इसकी एक्यूरेसी अच्छी है, बैटिंग रेंज अच्छी है, लेकिन अगर मैं लेवल फोर पे गया, अगर मुझे इसका थर्टी का लेवल मिल जाता तो मेरे स्किल वर्सेस लेग स्पिन काफ़ी अच्छी हो जाएगी, फिर मेरे सामने कोई भी जेम्स ले मैं छोड़ूंगा नहीं। इतना मैं कह रहा हूँ गाइस कि जेम्स जैसे बॉलर को मैं तब तक फेस कर सकता हूँ जब तक मेरा जब तक आपको ना ये समझना पड़ेगा, ये चीज़ पे थोड़ा आइडिया लेना पड़ेगा। जब ओपोनेंट आपके सामने आता है उसके बॉलर दिखाए जाते हैं, उसमें आप देखो जेम्स का लेवल कौन सा है। अगर जेम्स का लेवल थर्टी फाइव है तो आप अपना कॉन्फिडेंस बिल्ड कर लेना। आप सोचना अगर सिक्स नहीं लगेगा तो आपका भाई फोर तो निकाल के ही रहेगा, तो आप फोर निकाल लेना ना गाइस। सिक्स निकलता है तो बल्ले बल्ले गाइस, तो उसको डिलीवरी ढंग से नहीं डालने आ रही, थर्टी फाइव का जेम्स ला के रखा हुआ है तो, लेकिन जेम्स जिसने थर्टी फाइव का रखा है ना वो अच्छे तरीके से निकाल लेगा। तो वो राउंड द विकेट भी यूज़ करेगा, ओवर द विकेट भी यूज़ करेगा, दोनों साइड से अच्छा यूज़ करेगा। तो हो गई गाइस सारी चीज़ मैं आपको इसमें बता चुका हूँ कि आपके सामने जेम्स कैसे मिले। और एम के सिंह पता भास्कर के सामने भी स्ट्रॉन्ग है, आपका ये सुहास के सामने भी स्ट्रॉन्ग है, जेम्स का मैंने आपको सब क्लियर कर दिया, जैसिफर के सामने भी स्ट्रॉन्ग है ये, और नथान जैसे बॉलर के सामने भी स्ट्रॉन्ग है, रणवीर जैसे स्ट्रॉन्ग है, साद जैसे बॉलर के सामने भी, इतने सारे बॉलर्स का नाम गिन दिया। और सुखदीप का भी भैया, सुखदीप के सामने भी ये स्ट्रॉन्ग है, ये बंदा ऐसा प्लेयर है। सुखदीप की बॉल टर्न होती है तो लेफ्ट हैंड साइड शॉट लेना अगर एम के सिंह है तो आपके पास, ठीक है। यहाँ पे अब हम थोड़ा सा गाइड कर देता हूँ, एम के सिंह की पूरी चीज़ मैंने आपको बता दी। सुखदीप पे थोड़ा अगर मैंने इसका ना एक माइनस पॉइंट देखा होगा आपने, अगर देखा होगा तो सॉरी अभी मैंने अनलॉक नहीं किया, यहाँ पे लिखा हुआ स्किल वर्सेस ऑफ स्पिनर, इसका तब लॉक होगा जब लेवल फाइव रहेगा। उसकी एक ट्रिक बता दो गाइस, जब भी आप लोगों को सुखदीप मिले ऑफ स्पिन अच्छा डालते हैं सुखदीप जैसे बॉलर, जैसे कि आप अगर ऑफ स्पिनर की बात करूँ बॉलर्स में ऑफ स्पिनर यहाँ पे कौन दिख रहा है, सुहास को तो आप खेल दोगे, वॉल्टर को भी खेल दोगे, सब बच्चे हैं गाइस, सारे बच्चे, जैसे भी बच्चा है भाई। लेग स्पिनर आप नथान जैसे अगर इसको रखते हो ना, मैं फर्स्ट प्रायोरिटी एम के सिंह को दे दिया मैंने गाइस, एम के को मैंने फर्स्ट प्रायोरिटी, विरुद्ध को मैंने सेकंड प्रायोरिटी और मैंने सी जे को मैंने थर्ड प्रायोरिटी गाइस। तो और फोर्थ प्रायोरिटी मैं दूंगा आपका विकास भैया। इतना सर दूर क्यों? क्योंकि ये मेरे लिए ठीक ठाक प्लेयर है गाइस, लेकिन आप लोगों के पास अगर विकास अपग्रेड होता जाता ना तो आपको बेस्ट रिजल्ट देगा, अगर आपको एपिक नहीं मिल रहा तो गाइस। तो विकास पे आप कॉइन इन्वेस्ट कर सकते हो, ये मत सोचना, इतना मैं गारंटीड कहता हूँ बेस्ट रिजल्ट देगा, लेकिन थर्टी लेवल तक पे ही रिजल्ट मिलेगा, ट्वेंटी फाइव पे भी मिल सकता है, twenty five, thirty, thirty five ये मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल रहते हैं विकास के। तो गाइस ये वीडियो बोलते बोलते दोस्तों मेरा काफ़ी मुंह थक गया। अब तो आप लोगों से मुझे बस यही चाहिए, बस प्यार के लिए इस चैनल को एक सब्सक्राइब कर दो और साथ में बेल आइकन प्रेस कर दो और लाइक करना मत भूलना अपने भाई को मोटिवेट करने के लिए गाइस। Okay bye.